ऐसे तो film इंडस्ट्री की कई एक्ट्रेसेस अपनी जिंदगी की सिचुएशंस लोगों को बता चुकी है कि कैसे cancer को मात देने के बाद भी आपका करियर है। sonali bendre ने ये संदेश दिया है और महिमा चौधरी के साथ भी ये हो चुका है। लेकिन film इंडस्ट्री की एक एक्ट्रेस है जिसने बताया कि जब उन्हें cancer था और उसके बाद उनकी कीमोथेरेपीज हुई, इस कारण उनके बाल गए, तो उन्हें एक शो में जिसमें कास्ट किया गया था उससे हटा दिया गया और लोग उनके साथ काम नहीं करना चाहते थे। इस एक्ट्रेस ने cancer को मात दी, अब ये बिल्कुल परफेक्ट है और अपनी ज़िंदगी अपनी शर्तों पर जीती है। lisa ray की मैं बात कर रही हूँ। lisa ray ने एक रीसेंट इंटरव्यू में बताया कि जब उन्हें cancer हुआ था और उनकी कीमोथेरेपीज हुई थी, उनके बाल छोटे थे। उन्होंने अपने इस कट को कीमो कट भी नाम दिया था और वो एक शो कर रही थी। ये एक ट्रैवल शो था।
Multiple myeloma. And I just looked at him.
lisa ray ने बताया कि मेकर्स ने उन्हें रिप्लेस कर दिया क्योंकि उन्हें इस शो के लिए एक लंबे बालों वाली लड़की चाहिए थी। मेकर्स ये बात एक्सेप्ट नहीं कर पाए कि उनकी होस्ट को cancer हुआ था, cancer जैसी गंभीर बीमारी हुई थी, उससे वो उभर के वापस काम पर आना चाह रही है। लोगों ने वो नहीं देखा, लोगों ने उनके बाल देखे और उस वक्त उन्हें उस शो से रिप्लेस कर दिया गया। लीजा ने कहा कि ये मोमेंट मेरे लिए हार्ट ब्रेकिंग था, मैं लोगों के सामने नहीं गई और तीन साल बाद मैंने कोई पब्लिक अपीयरेंस दी। उस इंसिडेंट ने मुझे इतना बड़ा शॉक दिया था। उन्होंने कहा कि इस बात से मैं तीन हफ्तों तक उभर नहीं पाई थी और मैंने अपने आप को बहुत संभालने की कोशिश की। मैंने मेडिटेट किया, मैंने डाइट किया, मैं अपने आप को बहुत संभाल कर रखती थी। जैसे तैसे मैं इस बात को भुला पाई, लेकिन हाँ, ये एक इंसिडेंट था जिसने मुझे तोड़ कर रख दिया था। आज मैं cancer फ्री हूँ। cancer फ्री हुए हुए मुझे नौ साल हो चुके हैं। आपको बता दें कि lisa ray को बोन मैरो cancer हुआ था और काफ़ी जटिल इलाज और सर्जरी से उन्हें गुजरना पड़ा था।